सावन के पावन महीने का आगाज हो चुका है। शिव भक्तों ने कावड यात्रा शुरू कर दी है। पूरा विश्व हर हर महादेव के नारों से गूंज रहा है। क्या आप जानते हैं सावन में एक खास मंत्र का जाप करने से आपको विशेश फल की प्राप्ती हो सकती है। भगवान भूलेनात का एक ऐसा मंत्र है जिसके उचारण से मन चाहावरदान मिलता है। या कहें कि सभी मनुकामनाएं पूरी हो सकती है। इस खास मंत्र के बारे में हमें ज्वानकारी दी है हरिद्वार के विद्वान जोतिशी पंडित शुरीधर शास्त्री ने। ये खा दीनाम पितद्व सन्नास्त्वईगिर अथा वाच्च सर्व स्वमति परिणाम अवदिग्रणन ममापीस स्तोत्रे हर निरपवाद परिकरे। इस परकार से जो सिव महिमन स्तोत्र है ये सिव महिमन का पहला जो स्लोक है वो हमने उचारण किया और ये पर्थम स्लोक के तरिक इसमें जो पुल संख्या है, तैतालिस जो हमारे स्लोग हैं, वो इसमें लिखे हुए हैं। जो भोले संकर को ही ये महीना समर्वित है, इस महीने में यदि हम सिव महिमन का पाठ तीनों समय करते हैं, तो कई गुणा इसकी फलकी प्राप्ति होती है। हरिद्वार में रहते हुए स्रावनमास में करते हैं, इसका विशेज महत्व है। पंडित जी से खास बाचीत में उन्होंने लोकल इठीन को पताया कि इस मंत्र का जाप सूरद है, तो फैर ये संध्यकाल में भी किया जा सकता है। धार में ग्रंथों के अनुसार यदी भगवान शिफ के शिव महिमन स्तोत्र का पाठ तीर्थ नगरी हरिद्वार में सावन के महिने में किया जाए, तो व्यक्ति को इसका कई हजार गुना फल प्राप्त होता है। प्रात है, मद्ध्यान और साय अर्थाद तीनों समय में ही इस पार्ट को हम कर सकते हैं, इसका हमें विशे से लाब मिलता है और हमें अनेक परकार की लाब होते हैं कि हमारा स्वास भी अच्छा रहता है और लक्समी की प्राप्ती होती है, विद्या प्राप्त होती है और हम में इस स्तोत्र का कई गुनाफल प्राप्त होता है और हमें मौक्ष की प्राप्ती भी होती है आपको बता दे कि सावन का महिना 19 अगस्त तक चलेगा ऐसे में आप हरिद्वार जाकर तीर्थनगरी के दर्शन करते हैं तो भूलिनात के इस मंत्र का जाप जरूर करें लोकले ट प्राप्त